Hello everyone, today we are going to discuss Geography Class 8 Chapter 2 and the title of the chapter is Land, Soil, Water, Natural Vegetation and Wildlife Resources. इस चैप्टर की शुरुआत हम लोग दो बच्चों की कहानियों से शुरू करेंगे और ये दोनों कहानियां अगर आपको समझ में आ जाती हैं, if you are able to understand these two stories, you'll be able to understand the whole chapter, because these two small stories reflect what we are going to learn in this chapter. So let's begin with story number 1, and the story number 1 is related to a little girl, a girl Mamba. Let's see something about Mamba. In the continent of Africa, there is a country, Tanzania. In Tanzania, in a very small village near a mountain, a girl lives in a hut. The girl's name is Mamba, and Mamba fetches water. Mamba पानी भरने का काम करती है अपने घर के डोमेस्टिक वर्क्स के लिए। इसका मतलब वो अपनी मदर को सपोर्ट करती है। माम्बा और क्या करती है? Mamba helps her mother in domestic works. Fetching water is one thing. She does many other things at home, many other works at home, and her objective is to support her mother, to help her mother. Then Mamba does one more thing. Mamba एक और काम करती है। माम्बा वो तीसरा काम कौन करती है भाई? Mamba helps brother taking care of goats. Mamba goats की देखभाल में, बकरियों की देखभाल में अपने भाई की मदद भी करती है। यानी इन बातों से माम्बा को पढ़ाई लिखाई की फुर्सत तो नहीं मिलती होगी, तो माम्बा शायद स्कूल नहीं जाती है। She doesn't go to school. Whatever, जो भी पॉसिबल होता है वो शायद घर में ही कुछ सीख लेती होगी तो सीख लेती होगी। इसका कुछ रिफ्लेक्शन इस स्टोरी में नहीं है। उसके भाई के बारे में भी कोई रिफ्लेक्शन नहीं है कि वो, आ, पढ़ाई करता है या नहीं करता है। इससे एक बात और स्पष्ट हो जाती है कि इनके घर के आसपास में वाटर सप्लाई नहीं है, कोई स्कूल नहीं है। ठीक है, तो और भी थोड़ा हम देखते हैं माम्बा के बारे में और जानकारी अगर मिल सके तो। माम्बा के बारे में और जानकारी हम लोगों के पास है कि माम्बा की फैमिली के पास एक छोटा सा रॉकी Land है। Her family owns rocky land. Rocky land का मतलब हुआ पहाड़ी जमीन, और पहाड़ी जमीन है तो शायद उसमें फर्टिलिटी तो उतनी नहीं होगी, आप लोग अच्छे से जानते हैं, आप लोग इंटेलिजेंट हैं। और ये जो रॉकी Land है इनका, वो कहाँ पे है? वो इनके हट के पास में ही है, यानी दूर नहीं जाना पड़ता इसके लिए। उसमें ये लोग उगाते क्या हैं? माम्बा के फादर एग्रीकल्चर का काम करते हैं, वो मेज और बीन्स उगाते हैं। लेकिन एक जरूरी बात यहां पे ध्यान देनी है कि it's too less to feed the family for the whole year. सालों भर खाने के लिए ये मेज और ये बीन्स कम पड़ जाता है। इसका एक और मतलब हुआ कि माम्बा की फैमिली किसी तरह से अपना गुजारा करती है। तो ये कहानी रही माम्बा की। उम्मीद है आप सभी इंटेलिजेंट एस्पायरेंट्स को ये बात समझ में आ गई होगी। अब हम लोग चलते हैं न्यूजीलैंड, और न्यूजीलैंड में इसके ठीक अपोजिट हम लोग एक और कहानी देखते हैं। वो कहानी है पीटर की। माम्बा के साथ जो भी हो रहा है उसका ठीक अपोजिट पीटर के साथ है। Peter is a boy. Peter एक लड़का है। कहां पे है भाई? न्यूजीलैंड में है। न्यूजीलैंड के एक छोटे से वेरी स्मॉल टाउन में पीटर की फैमिली रहती है। Lives in a sheep rearing region. Sheep rearing region मतलब कैटल रियरिंग का काम ये लोग करते हैं। कैटल रियरिंग का काम तो आ, माम्बा के यहां भी होता था, लेकिन वो लोग गोट रखते थे, ये लोग सीप रखते हैं। Family runs a wool processing factory. Peter की फैमिली के पास एक वुल प्रोसेसिंग फैक्ट्री है। इसका मतलब इन लोगों को टेक्नोलॉजी का अच्छा ज्ञान है। After school Peter learns sheep rearing from uncle. Joint family है। लगे हाथों मैं आप लोग को फैमिली के बारे में बता दूं। Mother, father and their unmarried children living together is a family. पति पत्नी, माता पिता और उनके अविवाहित बच्चे अगर एक साथ रहते हैं तो इसको हम लोग फैमिली बोलते हैं। फैमिली के लिए सबसे जरूरी एलिमेंट है marriage. Marriage is the most important element required for making of a family, and the most important function of a family is to कैरी फॉरवर्ड जनरेशन, अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ाना। अगर इसी तरह की दो तीन फैमिली एक साथ रहती हैं तो उसको हम लोग ज्वाइंट फैमिली कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूं, ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर और आपके ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर के दो बेटे हैं और एक बेटी है, यानी आपके अंकल, आपकी बुआ जी, उनके बच्चे, अगर ये सब लोग एक साथ रहते हैं तो that is a joint family. तो फैमिली के बारे में भी समझ गए हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे। और आगे बढ़ते हैं तो ये पाते हैं कि Peter's family owns a shipyard on a grassy plain with the hills. पहाड़ी से सटा हुआ, इनके पास एक अच्छा खासा, अ, ग्रासलैंड वाली जमीन है और यहीं पे इनका शिपयार्ड है और यहाँ ये लोग टेक्निकल तरीके से शिप रियरिंग का काम करते हैं। थोड़ा हम लोग पीटर के बारे में और जानते हैं, देखते हैं। Managed in a scientific way with latest technology. What is managed here? Their shipyard, their wool processing factory. Peter की फैमिली की जो शिपयार्ड है या पीटर की फैमिली की जो वुल प्रोसेसिंग फैक्ट्री है, यहाँ टेक्नोलॉजिकल तरीके से काम करते हैं लोग, साइंटिफिक तरीके से लोग काम करते हैं, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की। Family grows vegetables through organic farming. Organic farming में ये लोग अच्छा खासा नॉलेज रखते हैं और उसी से ये लोग वेजिटेबल्स वगैरह की खेती करते हैं जो इनके लिए सफिशिएंट है। एक और बात है, इनके घर से कुछ दूरी पर पहाड़ी है, जाहिर है काफ़ी अच्छा इलाका है, इनकी शिप्स के लिए अच्छा खासा ग्रासलैंड इनको मिल जाता है। तो हम लोगों ने जब इन दोनों कहानियों पे गौर किया तो क्या पाया, देखते हैं क्या पाया। हम लोग माम्बा और पीटर की कहानी को जब मिला देते हैं और उनको कंपेयर करते हैं तो क्या पाते हैं। आप लोग भी गौर कर रहे होंगे, बहुत अच्छी बात है ये। अगर हम इसी तरह से चीज़ों को ऑब्जर्व करते चलें तो हमारा कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाता है, समझने में हमें कहीं भी कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं होती है और होनी भी नहीं चाहिए। आप सब लोग बहुत अच्छे हैं, इंटेलिजेंट हैं, थोड़ा सा अगर फोकस करेंगे तो बातों को अच्छे से समझ पाएंगे। ध्यान रखना है, हमारा ऑब्जेक्टिव रटना तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि रटना अटक सकता है बीच में, सीखना हमेशा दूसरों को सिखाएगा। तो हम लोग पीटर और माम्बा यानी माम्बा और पीटर की दोनों कहानियों से ये पाते हैं, we learn from the stories of Mamba and Peter that live different lives in different parts of the world. Who?
Mamba and Peter. Mamba और पीटर दुनिया के दो अलग-अलग रीजन्स में रहते हैं और इसीलिए उनका लाइफ स्टाइल भी बिल्कुल अलग-अलग है। तो because of the differences in the quality of इनकी लाइफ में ये डिफरेंसेस क्यों हैं? ये जिस जिस एरिया में रहते हैं, दो अलग-अलग पार्ट में रहते हैं, तो दोनों पार्ट अलग-अलग क्यों हैं? क्योंकि डिफरेंसेस है। क्या चीज में डिफरेंसेस है? छह बातों में डिफरेंसेस है। There are differences of six things. Number 1 land, number 2 soil, number 3 water, number 4 natural vegetation, number 5 animals and number 6 the use of technology. In 6 बातों में, इन 6 एलिमेंट्स में माम्बा और पीटर की लाइफस्टाइल में डिफरेंसेस हैं, क्योंकि माम्बा तंजानिया के एक छोटे से गांव में रहती है, पीटर न्यूजीलैंड के एक छोटे से पहाड़ी शहर में रहता है। दोनों की लाइफस्टाइल बिल्कुल अलग है, क्योंकि दोनों जिस एरिया में रहते हैं वहां ये छह चीजें बिल्कुल अलग-अलग तरीके से हैं। तो कहने का मतलब क्या हुआ? कहने का मतलब हुआ कि if we live in different parts of the world, our lifestyles will be different. Why? Because of these reasons. These things differ from region to region, area to area, and that is why life differs from area to area, one part of the globe to the other part of the globe. Now, what do the two stories reflect? Mamba और पीटर की कहानी किस बात को रिफ्लेक्ट करती है भाई? तो इस बात को रिफ्लेक्ट करती है कि places differ from each other. एक कोना दूसरे कोने से बिल्कुल अलग होता है। धरती का एक कोना, ग्लोब का एक कोना दूसरे कोने से बिल्कुल अलग है। दुनिया का एक पार्ट दूसरे पार्ट से बिल्कुल अलग है। क्यों अलग है भाई? Because availability of resources differ. क्योंकि the availability of resources in one part of the world differs from the other part of the world. Tanzania में माम्बा को जो भी रिसोर्सेज मिले हैं वो बिल्कुल डिफर करते हैं पीटर को जो रिसोर्सेज मिले हैं न्यूजीलैंड में उनसे। इतनी बात तो आप लोगों को दो कहानियों से क्लियर हो गई। तो ये हमारा फाउंडेशन है, बैकग्राउंड है इस चैप्टर का। अगर इन दो कहानियों पे हम जोर दिए रहेंगे तो आगे की हर बात, हर कॉन्सेप्ट हमारे लिए आसान होने वाला है। Let's go. Land.
Land किसको बोलते हैं Geography में? Land का मतलब हुआ the most important natural resource. Land के बारे में कुछ बातें हम लोगों को जान लेनी चाहिए। उसमें से पहली बात यह है कि जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज हम लोग दुनिया में पाते हैं, देखते हैं, उन सब में Land सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे ज्यादा अगर इंपॉर्टेंट है तो एक बात पर हम यहीं पे थोड़ा जोर दे लेते हैं कि रिसोर्स क्या है। तो रिसोर्स को हम लोगों ने डिफाइन किया है फर्स्ट चैप्टर में और ये पाया है कि everything that has usability and that has value is called a resource. हर वो चीज जिसकी यूजेबिलिटी है उसका वैल्यू भी होगा, और अगर उसकी यूजेबिलिटी है और उसका वैल्यू है तो वो एक रिसोर्स है। Land इसकी यूजेबिलिटी है, इसका वैल्यू है, इसका वैल्यू इसकी यूजेबिलिटी के अकॉर्डिंगली होगा, जैसा जमीन वैसी उसकी वैल्यू, यानी Land best natural resource है। Okay, land covers only 30% of the total area of the earth surface. Earth का जो सरफेस है उसका 30% हिस्सा Land है। तीसरी बात है कि all the parts are not habitable. Land का जो पार्ट है, यानी पूरी धरती का जो 30% हिस्सा Land है, ये पूरा 30% का 30% इनहैबिटेबल नहीं है, रहने के लायक नहीं है। जाहिर है यहां पर रहने के लायक जो भी रिसोर्सेज चाहिए वो नहीं है। Soil में फर्टिलिटी नहीं हो सकती है, Water की अवेलेबिलिटी नहीं हो सकती है, ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन की अवेलेबिलिटी नहीं हो सकती है, बाकी चीजों की भी अवेलेबिलिटी नहीं हो सकती है, और इसीलिए ये हैबिटेबल नहीं है। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं तो हम ये पाते हैं कि the uneven distribution of population, पूरे Land पर जो 30% हिस्सा Land है, एक तो बात ये हो गई कि पूरा का पूरा इनहैबिटेबल नहीं है। अब जितना भी इनहैबिटेबल है उसमें क्या स्थिति है, तो पूरा का पूरा जो Land है वहां अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है पॉपुलेशन का। किसी एरिया में डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन कम है, किसी एरिया में डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है। अब ये डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन क्या हो गया? पर स्क्वायर किलोमीटर एरिया में जितने भी लोग रहते हैं, the number of people living और रेसाइडिंग इन a square kilometre area of land is called density. तो जो डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन है वो अनइवन है पूरे Land पर, जो भी इनहैबिटेबल Land है वहां पर। तो इसका सबसे बड़ा कारण क्या है? It is mainly due to varied characteristics of दो चीजों के अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक के कारण है ये। और ये दो चीजें कौन है? पहला है Land और दूसरा है क्लाइमेट। यानी Land और क्लाइमेट के वेरिड कैरेक्टरिस्टिक्स के कारण ये अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्पार्सली पॉपुलेटेड या uninhabited areas in the world कौन-कौन से ऐसे हैं? पहला है रग्ड टोपोग्राफी। टोपोग्राफी का मतलब होता है रिलीफ। रिलीफ का मतलब समझते होंगे आप लोग। किसी भी सरफेस का जो हाईएस्ट लेवल ऑफ एरिया होता है और लोएस्ट लेवल ऑफ एरिया होता है, दोनों का, आ, अगर हम एवरेज निकाल लें तो वो वहां की टोपोग्राफी कही जाती है। इसी में आता है माउंटेन्स, रिवर्स, प्लेट्यूज, ये सब आ जाते हैं। कोई, अ, कम धरातल पे है, कोई ऊंचे धरातल पे है, कोई कम हाइट पे है, कोई ऊंची हाइट पे है। सबका अगर एवरेज निकाल लें तो वो हो गया टोपोग्राफी। तो रग्ड टोपोग्राफी यानी उबड़ खाबड़ टोपोग्राफी है। Steep slopes of mountains, mountains की स्लोप्स अगर काफी तेज है, स्टीप का मतलब हुआ बहुत तेज, खड़े माउंटेन्स। एक माउंटेन्स होते हैं जिनके ऊपर लोग दौड़ के भी चढ़ जाते हैं, और एक ऐसे होते हैं कि चाहे कुछ भी कर लो चढ़ नहीं पाओगे, गिर जाओगे, और गिरोगे तो बचोगे कि नहीं इसका कोई ठिकाना नहीं होता है। ये स्टीप स्लोप्स हैं, काफी तेज स्लोप वाले माउंटेन्स, नुकीले। डेजर्ट एरियाज, इधर भी पॉपुलेशन बहुत ज्यादा नहीं है क्योंकि कुछ भी जो जीने खाने के लिए जरूरी है, जीवन को बनाए रखने के लिए जरूरी है, वो यहां पे नहीं है। थिक फॉरेस्टेड एरियाज, काफी घने जंगल, काफी घने जंगल। सतपुड़ा के जंगलों के बारे में आप लोग पढ़े होंगे, इनके ऊपर तो कविताएं भी लिखी गई हैं, पोएम्स भी लिखी गई हैं, हिंदी पोएम्स। आ, पांचवा एरिया है low lying areas susceptible to water logging. जिस एरिया में बहुत Water लॉगिंग होता है, जमीन दलदली हो जाती है और वहां भी रहना बड़ा मुश्किल हो जाता है। ठीक है, तो इन एरियाज में, in these areas population is sparsely. So these areas are sparsely populated areas. Which areas? Again I repeat, rugged topography area, steep slopes of mountain area, desert areas, thick forested areas, low-lying areas susceptible to waterlogging. These are sparsely populated areas in the world.
uninhabited areas in the world. Densely populated areas. There are some areas in the world which are densely populated, which are famous for, uh, dense population. Dense population means what? Per square kilometer, number of persons very high. Okay, river valleys and number two, plains. पहला रिवर वैलीज का एरिया और दूसरा प्लेन्स यानी मैदानी इलाका। रिवर वैली आप लोग जानते होंगे, uh, most of the civilizations, rather almost all the ancient civilizations, uh, emerged in river valleys. River valleys में सिविलाइजेशन जब इमर्ज हुई तो आप समझ सकते हैं कि रिवर वैलीज में, uh, काफ़ी सुविधाएँ होती होंगी, जैसे मॉडरेट क्लाइमेट होता है, इरिगेशन की फैसिलिटीज़ है, आ, ड्रिंकिंग Water की फैसिलिटीज़ हो जाती है। ये, आ, री-, आ, रिवर वैलीज के जो एरियाज़ हैं वो नेविगेबल भी हो जाते हैं, हंटिंग के लिए आसान हो जाते हैं, बहुत सारी फैसिलिटीज़ यहाँ होती हैं इसलिए। और प्लेन्स फर्टाइल होते हैं, यहाँ पर means of transport communication develop करना बड़ा आसान होता है, इसलिए इस एरिया में ये पॉसिबल हो जाता है। So river valleys and plains, because both provide suitable land for agriculture. River valley का एरिया और प्लेन्स का एरिया, ये दोनों Land काफी फर्टाइल होते हैं, इधर की Soil बहुत फर्टाइल होती है, and due to that for agriculture people reside over there. So this is also clear, I hope. Now we are going to see what are the uses of land और how land is used by us. हम लोग Land का यूज कैसे कैसे करते हैं, किन किन रूपों में करते हैं, थोड़ा एक नज़र इस पे भी डाला जाए तो हम लोग देखते हैं कि land is used for different purposes and some uses have been given over here. Agriculture के लिए करते हैं, फॉरेस्ट्री के लिए करते हैं, माइनिंग के लिए करते हैं, कंस्ट्रक्शन के लिए करते हैं, बिल्डिंग हाउसेस के लिए करते हैं, रोड्स के लिए करते हैं, सेटिंग अप इंडस्ट्रीज के लिए करते हैं और बिल्डिंग स्टेडियम्स के लिए करते हैं, हॉस्पिटल्स के लिए करते हैं, स्कूल्स कॉलेजेस के लिए करते हैं। बहुत सी चीज़ों के लिए हम लोग Land का यूज़ करते हैं। बहुत से ऐसे नाम हैं जो मैंने अभी नहीं लिए, लेकिन आप सब लोगों के दिमाग में ज़रूर चल रहा होगा। आप लोगों का दिमाग बहुत तेज चलता है and I appreciate that. Land use determined by, लेकिन सवाल यह है कि किस जमीन पर, किस Land पर ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन का साधन डेवलप करना चाहिए, किस, आ, जमीन को, किस Land को फॉरेस्ट के रूप में डेवलप करना चाहिए, किस Land को स्कूल कॉलेजेस बनाने के लिए यूज करना चाहिए, किस Land को फॉरेस्ट के रूप में और डेवलप करने के लिए यूज करना चाहिए, ये कई बातों पे डिपेंड करता है। तो land use is determined by basically two factors. One is physical factor and second one is human factor. So physical factor की कैटेगरी में, यानी फिजिकल फैक्टर्स कौन-कौन से हैं? Physical factors are topography, soil, climate, minerals, availability of water.
ये सब फैक्टर हैं, फिजिकल फैक्टर हैं जो Land के यूज को डिटरमाइन करते हैं। यानी ये चीजें जहां पे ज्यादा होंगी वहां डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन होगी, अच्छी होगी। ह्यूमन फैक्टर्स में है टेक्नोलॉजी और दूसरा है पॉपुलेशन। जहां पॉपुलेशन की डेंसिटी अच्छी होगी, जहां पर टेक्नोलॉजी अच्छी डेवलप होगी, जाहिर है उस एरिया में पॉपुलेशन का रहना ज़्यादा होगा और लोग भी अच्छे से रहना वहां चाहेंगे, दूर दूर से लोग आके वहां पे बसना चाहेंगे, रहना चाहेंगे। तो दो फैक्टर्स हो गए। Two factors are determining land use and they are physical factors and human factors. Physical factor में कुछ आते हैं और कुछ ह्यूमन फैक्टर में आते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। Land on the basis of ownership. Land का ओनरशिप किसी ना किसी का तो होता होगा। आप लोग बात करते होंगे तो कहते होंगे वो जमीन उनकी है, वो जमीन उनकी है, ये जमीन हमारी है, वो जमीन तुम्हारी है। ये कैसे हुआ? ये तो ओनरशिप के बेस पे हुआ। कभी-कभी ऐसा भी तो हम लोग कहते हैं कि ये जमीन सरकार की है, ये जमीन कम्युनिटी की है, सबकी है। तो उस बेसिस पर, on the basis of ownership, land is of two types, private land owned by individuals, one individual और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स। कभी-कभी आप लोग कोऑपरेटिव सोसाइटी की जमीन के बारे में सुनते होंगे, Land के बारे में सुनते होंगे, ठीक है। तो वो हो गया एक का नहीं, कई लोगों की जमीन वो हो गई, कई लोगों ने मिलके कम्युनिटी बनाई और उसको कई लोगों ने मिलके एक कोऑपरेटिव बनाई और उसको जमीन को डेवलप कर दिया। उसके ओनर वो सब लोग हैं, यानी इंडिविजुअल और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स। ये हो गया प्राइवेट Land, इसको बोलते हैं ओन्ड बाय इंडिविजुअल्स। दूसरा जो है community land, owned by the community और common use, for common use. Community जिसको कॉमन यूज के लिए ओन करती है उसको हम लोग बोलते हैं कम्युनिटी Land. आपके घर के सामने में बहुत बड़ी जमीन है जहां मोहल्ले भर के बच्चे आकर खेलते हैं। अगर किसी से पूछा जाए ये जमीन किसकी है तो लोग बोलते हैं हमारी नहीं है, हमारी नहीं है, हमारी नहीं, तो किसकी है भाई? ये कम्युनिटी Land है, ये सरकार की जमीन है, सरकार के हक में है, सरकार की जवाबदारी में है, सरकार के ओनरशिप में है। और सरकार किसकी है? Democracy is the government of the people, for the people, by the people, ठीक है। तो ये कम्युनिटी Land हुआ। तो on the basis of ownership land is of two types, number one private land and number two community land. Private land for private use, community land for community use. It's clear? Major threats to the environment. हम लोगों का जो एनवायरनमेंट है, यानी हमारी जो सराउंडिंग है, जिसमें, आ, सॉलिड, लिक्विड, गैस तीनों फॉर्म की चीजें आती हैं, ये इसको थ्रेट किससे है, इसको डर किससे है, इसको भय किससे है, इसको खतरा किससे है, ये हम लोग थोड़ा देखते हैं। So major threats to the environment are number one land degradation, number two landslide, number three soil erosion and number four desertification. ये चार बातों से एनवायरनमेंट को बहुत बहुत खतरा है। इनके बारे में आप लोग क्लास, पीछे जो क्लासेस पढ़े हैं सिक्स और सेवन में, वहाँ भी आप लोगों ने इनके बारे में पढ़ा है। वैसे हम लोग एक बार आगे और इनके बारे में जानेंगे। Major threats to the environment में हम लोगों ने चार फैक्टर देखा। नंबर वन में देखा था Land डिग्रेडेशन, नंबर टू में लैंडस्लाइड, नंबर थ्री में Soil इरोजन, नंबर फोर में डेजर्टिफिकेशन। लेकिन ये चारों थ्रेट कहां से आ गए? ये चारों थ्रेट केवल दो कारण से आते हैं, और वो दो कारण कौन है? Number one, the expansion of agriculture. बढ़ते हुए पॉपुलेशन के लिए जो फूड, क्लोथिंग और शेल्टर चाहिए, उन तीनों के लिए हम लोग खास करके पहले दो के लिए तो जरूर, यानी फूड के लिए और क्लोथिंग के लिए हम लोग एग्रीकल्चर को एक्सपैंड किए जा रहे हैं, फैलाए जा रहे हैं, ठीक है। और दूसरी बात है कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज। जो पॉपुलेशन बढ़ रहा है, एग्रीकल्चर ने उसको फूड दे दिया, क्लोथिंग दे दी, अब कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज करनी पड़ेगी, तभी तो उनके लिए घर बनेगा, तभी तो उनके लिए स्कूल बनेगा, हॉस्पिटल बनेगा और बाकी चीजें बनेगी। तो due to these two things, यानी due to expansion of agriculture and due to construction activities, okay, these four things are there. Which four things? Land degradation, landslides, soil erosion, desertification, and these four are the major threats to our environment. Clear हो गया? तसल्ली हुई? ओके, और आगे हम लोग बढ़ते हैं। Destruction of forest cover and arable land. Forest cover और एरेबल Land का डिस्ट्रक्शन जो है वो क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, थोड़ी नजर इस पे भी हम लोग डालते हैं। Destruction of forest cover and arable land, इसके कारण क्या-क्या हैं, याद रखना है पुरानी बातों को, वहीं से सारे पॉइंट्स निकलेंगे। तो पहला हो गया ग्रोइंग पॉपुलेशन, बढ़ती हुई जनसंख्या, और जनसंख्या ऐसी तैसी नहीं बढ़ रही है, ठीक है, दो से चार, चार से सोलह, ऐसे बढ़ रही है जनसंख्या। तो ग्रोइंग पॉपुलेशन, काफी फास्ट बढ़ती हुई पॉपुलेशन, जिसको पॉपुलेशन एक्सप्लोजन भी लोग कहते हैं, तो उसके कारण। और दूसरा है ever growing demands of growing population. दोनों पॉइंट एक दूसरे से रिलेटेड है। पॉपुलेशन बेतहाशा बढ़ता जा रहा है, जनसंख्या बढ़ती जा रही है, और बढ़ती हुई जनसंख्या को तीन चीजें तो कम से कम बहुत जरूरी है। फूड चाहिए, भोजन चाहिए, तो एग्रीकल्चर के लिए डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, पेड़ों की कटाई हो रही है, स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर आप लोग तो पढ़ चुके होंगे। और उसके साथ साथ जो ग्रोइंग पॉपुलेशन है उसके लिए क्लोथिंग चाहिए, तो कॉटन की खेती और बाकी चीजें जिनसे कपड़े बनते हैं उनकी जूट वगैरह भी है। और फिर चाहिए उनके लिए बाकी ग्रोइंग डिमांड्स, तो बाकी ग्रोइंग डिमांड्स क्या हैं? उनके रहने के लिए शेल्टर चाहिए, हाउसेज चाहिए, तो अर्बनाइजेशन काफी तेजी से हो रहा है, नए नए शहर, नई नई कॉलोनीज बन रही हैं, ठीक है, इनके लिए जमीन पे ही तो बन रही है, बाकी कहां बन रही है। उसके बाद उसके लिए हॉस्पिटल चाहिए, स्कूल चाहिए, सड़कें चाहिए, है ना, क्लब हाउसेस चाहिए, खेल के मैदान चाहिए, और इन सब के लिए साफ किया जा रहा है जंगलों को, और इसीलिए ये सब हो रहा है। तो destruction of forest cover and arable land, दो रीजन हो गए। पहला रीजन हुआ ग्रोइंग पॉपुलेशन और दूसरा रीजन हो गया ग्रोइंग पॉपुलेशन के लिए एवर ग्रोइंग डिमांड्स, बढ़ता हुआ डिमांड। दो बातें क्लियर हुई, जनसंख्या और उस जनसंख्या के डिमांड्स, यही हो गए। ठीक, आगे conservation of land resource. Land resource का कंजर्वेशन बहुत जरूरी है। जब इनके थ्रेट्स हमें मालूम हो गए, जब इनके रीजंस हमें मालूम हो गए, किस चीज के, थ्रेट्स टू our environment, ठीक है, तो इनको हमको बचाना भी तो पड़ेगा। जब हम जानते हैं कि ये हमारे लिए बहुत जरूरी है तो हमें इनको बचाना भी पड़ेगा। तो इनको कंजर्व करने के क्या तरीके हैं, Land रिसोर्स को कंजर्व करने के क्या-क्या मेथड हैं, यानी बचाने के क्या-क्या मेथड हैं, थोड़ी सी नजर इस पे भी डालते हैं। Conservation of land resource common methods, कुछ कॉमन मेथड्स हैं, हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, ये भी जानते हैं, वो भी जानते हैं, ऊपर वाला भी, नीचे वाला भी, दाएं वाला भी, बाएं वाला भी, आगे वाला भी, पीछे वाला भी, सबको मालूम है, मालूम सबको है, लेकिन सवाल यह है कि करेगा कौन, कैसे करेंगे, कब करेंगे, क्यों करेंगे, ये तो सबको मालूम है, करना पड़ेगा, नहीं तो जाना पड़ेगा, ठीक है। तो कॉमन मेथड्स क्या क्या है? एफॉरेस्टेशन, ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाइए, डिफॉरेस्टेशन का उल्टा हो गया एफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन में पेड़ काटो, एफॉरेस्टेशन में पेड़ लगाओ। एक बात आप लोग को बताऊं मैं, एक सजेशन दूं, अगर आप लोग एग्री करें और आप लोग को अच्छा लगे तो जरूर इसको फॉलो करना। And what is that? On every birthday you plant a tree. It's my appeal to you, all of you. आप अपने बर्थडे में इस धरती को, इस Land को एक गिफ्ट जरूर दो। साल में एक गिफ्ट दे दो। इस धरती ने आपको फूड दिया, क्लोथिंग दिया, शेल्टर दिया, आप भी एक इनको रिटर्न गिफ्ट दे दो अपने बर्थडे में। And what return gift I am suggesting you to give to the land, to the earth? That is one tree. One birthday, one tree. And you are required to appeal. I request you to appeal to your relatives, your family members, your friends also, even your teachers, even your, uh, colleagues, if you are a teacher. तो आप उनको जरूर बोलिए कि अपने हर बर्थडे में एक पेड़ लगाएं, ठीक है। तो ये काम आप लोग कर सकते हैं, that is afforestation. Land reclamation, जमीन बर्बाद होती है कहीं-कहीं, उसको जैसे ट्रीट किया जाना चाहिए वैसे ट्रीट नहीं किया जाता है, तो उसमें जो फर्टिलिटी होती है वो धीरे-धीरे चली जाती है, उसको कंजर्व करने की जरूरत है। Land रिक्लेमेशन, Land को रिक्लेम करना, ठीक है, उसको क्या करना, बराबर यूज के लायक मेंटेन रखना, ये भी एक बात है। तीसरा है regulated use of chemical pesticide and fertilizers. Agricultural land में लगातार सेम पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर, केमिकल का यूज करेंगे। If we are using chemicals, fertilizers, insecticides, pesticides, okay, uh, in the same agricultural field continuously for 3, 4, 5, 6 seasons, then the fertility of soil gets lost, खत्म हो जाती है। इसको बचाने के लिए इनका यूज हम लोगों को रेगुलेट करना चाहिए, यानी काफी सोच समझ के करना चाहिए, थोड़ा गैप से करना चाहिए। Checks on overgrazing. When there is agriculture and cattle rearing together, it is called pastoralism. तो जो पैस्टोरलिस्ट लोग होते हैं वो एग्रीकल्चर के साथ साथ कैटल रियरिंग भी करते हैं। उनके कैटल अक्सर जंगलों में जब जाते हैं, फॉरेस्ट एरियाज में, तो सैपलिंग्स को खराब कर देते हैं, जो नए पौधे निकलते हैं। पुराने पेड़ गिरेंगे बट नए निकलेंगे भी तो, तो वो नए पौधों के सैपलिंग्स खराब हो जाते हैं। याद रखना है, ओवर ग्रेजिंग से हम लोगों को धरती को बचाना है, क्योंकि अगर ओवर ग्रेजिंग होगी तो Soil इरोजन भी होगा। ये बातें हैं। तो आप लोग इतनी बातें समझ गए, ओके। लैंडस्लाइड्स एक बहुत बड़ी, अ, प्रॉब्लम आजकल देखने को मिल रही है लैंडस्लाइड्स की। Land है, स्लाइड कर गया, a part of land when it slides, तो उसके रास्ते में दाएँ बाएँ आगे पीछे तो नहीं, दाएँ बाएँ और आगे जो भी आएगा वो जाएगा, है ना। तो लैंडस्लाइड्स के बारे में जानते हैं। The mass movement of rock debris of earth down a slope. Slope के ऊपर से जब फिसल जाता है, क्या चीज? मूवमेंट ऑफ रॉक, चट्टाने खिसक जाती हैं। डेब्रिस, मलबा जिसको आप लोग बोलते हैं, वो खिसक जाता है, बह के जो भी आ रहा है पानी के बहाव में वो फिसल गया नीचे, तो उससे नीचे जो लोग रह रहे हैं उनको तो खतरा होगा। तो इसको हम लोग लैंडस्लाइड बोलते हैं। थोड़ा और जानते हैं लैंडस्लाइड्स के बारे में। लैंडस्लाइड्स ऑफन टेक प्लेस, कहां कहां पे लैंडस्लाइड्स ज्यादा होती है, अक्सर होती है। अक्सर जब हम लोग सुनते हैं कि लैंडस्लाइड हुआ है तो कहां पे हुआ है, तो कुछ ऐसी जगहें हैं जहां लैंडस्लाइड्स अक्सर होती है। कौन कौन सी? Number 1, in conjunction with the earthquakes, floods and volcanoes. जहां पे अर्थक्वेक्स का ज्यादा चांसेस होता है, या जहां अर्थक्वेक्स आते हैं, जहां वोल्केनिक इरप्शन होते हैं, जहां फ्लड्स ज्यादा आती हैं, उस एरिया में लैंडस्लाइड की संभावना ज्यादा होती है, ठीक है, प्रोबेबिलिटी ज्यादा होती है। दूसरा है, अ, प्रोलॉन्ग्ड स्पेल ऑफ रेनफॉल। काफी लंबे समय तक अगर रेनफॉल होता रहे, बारिश होती रहे, लगातार हो और बहुत ज्यादा हो, कॉज हेवी लैंडस्लाइड, उससे बहुत बड़ा लैंडस्लाइड होता है, ज्यादा लैंडस्लाइड होता है, फ्रीक्वेंटली लैंडस्लाइड होता है, and it can block the flow of river. नदियों के बहाव, नदी बह रही है, ऊपर से लैंडस्लाइड हुआ, पूरा डेब्रिस, मलबा, रॉक्स रास्ते में आ गए, नदी का रास्ता ब्लॉक हो गया। तो इस ब्लॉक होने से क्या होता है कि ये एक कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ टाइम, काफी लंबे समय तक ये नदी का रास्ता ब्लॉक रहता है। जब काफी फोर्स आता है या लोग मिल करके, है ना, गवर्नमेंट या कम्युनिटी के लोग मिलके उसको जब हटाते हैं किसी तरह से, तब फिर नदी का रास्ता क्लियर होता है, नहीं तो नदी का रास्ता मुड़ जाता है, चैनल्स निकल जाते हैं उनसे। Third one, the third one is the prolonged blockage. जब लंबे समय तक नदी का रास्ता रुका रह जाता है तो उससे क्या होता है, तो that causes damage to the downstream. नीचे जो फ्लो जाती है उसको बहुत नुकसान पहुंचता है, नीचे जो लोग रहते हैं उनको भी बहुत नुकसान पहुंचता है। डाउन स्ट्रीम में जो सेटलमेंट्स होते हैं, बिल्कुल नीचे जो सेटलमेंट्स होते हैं, क्योंकि स्लाइड हो रहा है तो ऊपर से नीचे हो रहा है, तो नीचे के एरिया में जो लोग रहते हैं झोपड़ी बना के, घर बना के, उनको बड़ा नुकसान होता है। आप लोग कभी-कभी न्यूज चैनल्स पे ऐसे न्यूज सुनते होंगे, देखते होंगे। It is a natural disaster. Landslide को नेचुरल डिजास्टर के रूप में माना जाता है। And the governments in different parts of the world which are famous for, which are, uh, facing frequent landslides are very very alert nowadays. Landslides and advancement. थोड़ा लैंडस्लाइड के एडवांसमेंट्स के बारे में जानने की कोशिश कर लेते हैं। ये एडवांसमेंट की बात क्या है भाई, इसमें तीन बातें आएंगी। पहली बात ये कि लैंडस्लाइड क्यों होता है, किन-किन कारणों से लैंडस्लाइड होता है। कुछ ऐसे scientific techniques, methods, tools develop किए गए हैं जिनसे ये पता लगाया जा सके कि लैंडस्लाइड के कारण क्या-क्या हैं। ये पहली बात। दूसरी बात कि जब कारण पता लग गया तो ये किस-किस एरिया में लैंडस्लाइड की संभावना ज्यादा हो सकती है, इसका बिल्कुल करेक्ट प्रिडिक्शन किया जा सके कि यहां पर अब लैंडस्लाइड हो सकता है। तो दो बातें हो गई। और तीसरी कि लैंडस्लाइड हो गया तो अब जो चीजें उससे अफेक्टेड हो सकती हैं उनको हम कैसे बचा सकें, how to save people, how to save property, how to save resources from landslide. ये भी एक आता है एडवांसमेंट के अंदर। Landslides, mitigation techniques of landslides. Mitigation techniques, landslide हो गया, अब उसको कैसे हम लोग रोकेंगे, या होने की संभावना है तो वो ना हो, इसको कैसे रोकेंगे, थोड़ी सी नजर हम लोग इस पे भी डालते हैं। तो पहला है मिटिगेशन टेक्निक में कि hazard mapping to locate areas prone to landslides. ऐसी टूल्स और टेक्निक्स लोगों ने डेवलप की है, साइंटिस्ट लोगों ने डेवलप की है कि हम पता लगा सकें कि कौन से एरिया में लैंडस्लाइड होने वाला है, उसकी इंटेंसिटी क्या हो सकती है, उससे क्या नुकसान हो सकता है और क्या हम उसको रोक सकते हैं, अगर रोक सकते हैं तो कितना रोक सकते हैं, इस बात का।
Second, construction of retention wall to stop land slipping. Land slipping को रोकने के लिए रिटेंशन वॉल बना देना। कोई चीज अगर ऊपर से फिसल के आ रही है और यहाँ अगर हम रिटेंशन वॉल बना देते हैं, उसको रोकने के लिए दीवार बना देते हैं, तो ये कर सकते हैं हम लोग, इसको स्लिप को कुछ तो कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। Number 3, increase in the vegetation cover to check landslide. Landslide को रोकने के लिए तीसरा जो मिटिगेशन मेथड है वो है एफॉरेस्टेशन, ज्यादा से ज्यादा Vegetation कवर को बढ़ाना। अगर किसी एरिया में आप स्कूल बिल्डिंग बना रहे हैं, किसी एरिया में आप कोई पार्क बना रहे हैं, किसी एरिया में आप कोई मॉल बना रहे हैं, कोई मार्केट प्लेस बना रहे हैं, कोई कॉलोनी बना रहे हैं, तो उस एरिया में अपने ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के पहले एफॉरेस्टेशन को, प्लांटेशन को, वन महोत्सव को भी अपनी प्लानिंग में जरूर रख लेना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाए जाना चाहिए। कोशिश ये होनी चाहिए कि जितने पौधे कट रहे हैं उससे कम नहीं, उससे थोड़े ज़्यादा ही पौधे लगाए जाएं, तो फॉरेस्ट कवर हमारा मेंटेन रहेगा, Vegetation कवर हमारा मेंटेन रहेगा और लैंडस्लाइड को चेक किया जा सकेगा, रोका जा सकेगा। Number 4, the surface drainage control. Surface के ऊपर जो ड्रेनेज कंट्रोल है, पानी का तेज बहाव है, ठीक है, कंटिन्यूअस रेनफॉल के कारण जो आ रहा है या फ्लड के कारण जो सरफेस पे बहाव है, उसको रोका जा सके, उसको कंट्रोल किया जा सके। और इसके लिए to control movement of landslide, rain water and spring flow. Rain water के फ्लो को रोकने के लिए, स्प्रिंग, रेन Water जब काफी तेजी से बहेगा तो अलग-अलग स्प्रिंग्स निकलेंगे, उनको रोकने के लिए, और रेन, अ, लैंडस्लाइड को रोकने के लिए, इन सब को रोकने के लिए ये काम किया जाता है और इसमें बहुत सक्सेस भी मिलता है। लोगों में अवेयरनेस इसके लिए आना चाहिए। Soil, the upper most layer of the earth which has fertility, which is fit for agriculture. थोड़ा Soil के बारे में अब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। तो अब हमारा फोकस होगा Soil के ऊपर। तैयार हैं आप लोग? Very good. Soil is made up of, Soil क्या-क्या चीज से बना है? तो Soil के फॉर्मेशन के जो फैक्टर्स हैं वो क्या-क्या हैं? Number 1 organic matters, number 2 minerals and number 3 weathered rocks on the earth. ये देख रहे हैं आप लोग कि तीन ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनसे Soil का फॉर्मेशन होता है। विदर्ड का मतलब हुआ the process of weathering. ये आप लोग 7 क्लास में, 6 क्लास में पढ़ चुके हैं वेदरिंग के बारे में, ठीक है। जब, अ, रॉक्स जो हैं चट्टाने जो हैं वो बिल्कुल बारीक छोटे-छोटे टुकड़ों में हीट के कारण, हीट में यानी टेम्परेचर में डिफरेंसेस के कारण, काफ़ी तेज विंड के कारण, काफ़ी, कह सकते हैं एक तरह से आ, कि टेम्परेचर में फ्लक्चुएशन के कारण ये होता है, रेनफॉल के कारण भी ये होता है। एक्चुअली टेम्परेचर बहुत हाई हुआ और उसके बाद अगर इवापोरेशन हुआ, यानी समर के बाद रेनी सीजन जब आया तो उसके बाद फिर टेम्परेचर में अचानक बहुत बदलाव आ गया, रेनफॉल बहुत तेजी से हुआ, ये टूटते हैं, बिल्कुल बारीक बारीक टुकड़ों टुकड़ों में टूटते हैं और इसी को बोलते हैं हम लोग वेदरिंग। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। Soil में विदरिंग के बारे में थोड़ा और <laughs> सामने आ ही गया तो इसको और देख लेते हैं। The breaking up, टूटना, ब्रेकअप टूटना, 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 लगातार टूटते रहना, तब तक टूटना जब तक बारीक होके और मिट्टी में ना मिल जाएं। तो decay of exposed rock, exposed rock का मतलब क्या हुआ? जो सनलाइट जिस पे डायरेक्ट आ रहा है उसको हम लोग बोलेंगे एक्सपोज्ड रॉक। जो रेनफॉल के लिए और सनलाइट के लिए डायरेक्टली एक्सपोज्ड है उसको बोलेंगे। बाय टेम्परेचर चेंज, टेम्परेचर में चेंज आने के कारण ये विदरिंग होता है, फ्रॉस्ट एक्शन के कारण होता है, प्लांट्स के कारण होता है, एनिमल्स एंड ह्यूमन एक्टिविटीज के कारण भी वेदरिंग होता है। तो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग Soil में, Soil के प्रोफाइल के बारे में। Soil का प्रोफाइल क्या होता है? जैसे आपसे कहा जाएगा कि आप अपना प्रोफाइल तैयार करके दीजिए तो आप अपना बनाएंगे, उसी तरह से Soil को बोला गया Soil तू अपना प्रोफाइल बनाओ। तो Soil ने अपना प्रोफाइल बनाया तो उसमें चार मेन पॉइंट्स रखे, इसने चार चीजों से बना है। Number one, top soil with humus and vegetation, इसमें ह्यूमस और Vegetation आते हैं। और दूसरा है सब Soil, इसमें विथ सैंड, सिल्ट और क्ले, ये तीन चीजें आती हैं। तीसरा है विदर्ड रॉक मटेरियल और चौथा है पेरेंट रॉक। ये चार बातें आती हैं किसमें? Soil प्रोफाइल में। तो Soil प्रोफाइल को एक पिक्चर के द्वारा भी हम लोग देखते हैं। This is, uh, the soil profile, the top level, that is top soil with humus and vegetation. Then this is subsoil with sand, silt and clay. This is weathered soil, okay, or this is weathered rock material rather we can say. Uh, and the fourth one, the bottom one is the parent rock. तो ये Soil प्रोफाइल मेरे ख्याल से आप लोग को क्लियर हो गया होगा, ठीक है, okay. Fertility of soil depends on right mix of, soil की फर्टिलिटी इस बात पे डिपेंड करती है कि कितने तरीके से, कितने सही तरीके से मिक्स तैयार हुआ है दो चीजों का। कौन सी दो चीजों का? मिनरल्स का और ऑर्गेनिक मैटर का। यानी जितना बेटर मिक्स तैयार होगा मिनरल्स और ऑर्गेनिक मैटर का, उतनी ही अच्छी फर्टिलिटी होगी Soil की। Hundreds of years to make 1 centimetre of soil. एक सेंटीमीटर Soil बनने में सैकड़ों साल लग जाते हैं। सोचिए हम लोग मिट्टी को कितना नुकसान पहुंचाते हैं, कितना बड़ा क्राइम हम लोग करते हैं जब हम लोग उन रीजंस को, अ, एनकरेज करते हैं नोइंगली या अननोइंगली, जिनके चलते ये Soil इरोजन होता है, Land डिग्रेडेशन होता है, डिप्लीशन होता है, ये सब है ना। जिसमें सबसे बड़ी गलती पता है हम लोग क्या करते हैं? एफॉरेस्टेशन नहीं, डिफॉरेस्टेशन। हमें करना चाहिए एफॉरेस्टेशन, हम करते हैं डिफॉरेस्टेशन। कम से कम दोनों का बैलेंस तो बना के चलो भाई, ठीक है। तो जितने पेड़ काटना है उसके डबल पेड़ लगाना है। याद रखिएगा अपने बर्थडे वाला रिटर्न गिफ्ट, आपके बर्थडे का रिटर्न गिफ्ट आपको Land को क्या देना है? 1 plant on every birthday, and try to encourage others also. Factors of soil formation. Soil formation के फैक्टर्स क्या-क्या हैं? तो Soil फॉर्मेशन के जो फैक्टर्स हैं वो प्लेस टू प्लेस डिफर करते हैं, अलग-अलग होते जाते हैं। बट ये जो कुछ 5 फैक्टर्स हम लोगों ने यहाँ लिए हैं, ये ऐसे फैक्टर हैं जो लगभग हर जगह पे हैं। Nature of parent rock, parent rock का नेचर क्या है इस पे डिपेंड करता है। क्लाइमेट क्या है वहाँ का उस पे भी डिपेंड करता है। टोपोग्राफी यानी रिलीफ पे डिपेंड करता है, रिलीफ कंस्ट्रक्शन, अ, कैसा है वहाँ का, और, अ, ऑर्गेनिक मटेरियल्स वहाँ कौन-कौन से मिलते हैं इस पे डिपेंड करता है। फिर टाइम टेकन फॉर कंपोजिशन, इनका राइट मिक्स तैयार होने में कितना समय लगता है इस पे भी डिपेंड करता है। तो ये 5 जो फैक्टर्स हो गए ये Soil फॉर्मेशन के फैक्टर हैं, और ये पाँचों factor place to place differ करते हैं, अलग-अलग मात्रा में मिलते हैं। थोड़ा और देखते हैं हम लोग। Factors of soil formation differ from place to place. ये जो 5 फैक्टर थे उन पाँचों में से हम एक-एक के बारे में अब देखेंगे। तो पहला था नेचर ऑफ पेरेंट रॉक। ये नेचर ऑफ पेरेंट रॉक की बात है। नेचर ऑफ पेरेंट रॉक क्या-क्या डिटरमाइन करता है, ये कुछ बातों को डिटरमाइन भी करता है, है ना। Determines colour, texture, chemical properties, mineral content, है ना, परमेबिलिटी, ये Soil के अंदर इन चीजों को ये डिटरमाइन करता है। तो ये पहला फैक्टर रहा। दूसरे फैक्टर पे आते हैं क्लाइमेट। क्लाइमेट में है आपका टेम्परेचर डिसाइड होता है, रेनफॉल का इन्फ्लुएंस कितना रहेगा वो डिसाइड होता है, रेट ऑफ विदरिंग डिसाइड होता है, ह्यूमस का कंटेंट डिसाइड होता है, ये सब कुछ डिसाइड करता है climate. Relief determines two big things, number 1 altitude and slope, and number 2 accumulation of soil.
Now we come to the next fourth factor, that is organic material. Organic material जो है, जिसमें flora, fauna and micro organisms आते हैं, ये लोग डिसाइड करते हैं कि रेट ऑफ ह्यूमस फॉर्मेशन क्या होगा Soil में, क्योंकि इसके ऊपर Soil की फर्टिलिटी बहुत कुछ डिपेंड करेगी। ठीक है, तो फिर अगला फैक्टर है टाइम टेकन फॉर कंपोजिशन। ये जितने भी फैक्टर्स हैं उनमें जितने भी जो एलिमेंट्स आए उनका राइट मिक्स कैसे तैयार होगा, ठीक है, इस बात को डिसाइड करने के लिए है टाइम। ये determines the thickness of Soil profile. Soil profile का थिकनेस क्या है, Soil प्रोफाइल में किसका थिकनेस, अलग-अलग लेयर्स थे तो किसका थिकनेस कितना है उसको डिसाइड करता है time. With time it is decided and with time it changes also. The thickness, the thickness of Soil profile changes. Degradation of Soil and conservation measures. Soil का डिग्रेडेशन कैसे होता है और क्यों होता है और इसको हम लोग कैसे कंजर्व कर सकते हैं, थोड़ा इन बातों पे नजर रखेंगे। Major threats to Soil as a resource. Soil को अगर हम रिसोर्स मानते हैं, है भी, क्योंकि इसकी यूजेबिलिटी है और इसका वैल्यू है, तो ये रिसोर्स तो है। तो Soil as a resource, इसको दो थ्रेट्स है, two major threats are there. Number one is Soil erosion and number two is depletion. अगर हमसे ये पूछा जाए कि what are the two major threats to Soil, uh, as a resource, then our answer will be there are two threats to Soil as a resource. Number one is Soil erosion and number two is depletion. हम लोग देखेंगे इनको और भी गहराई से। Degradation of Soil and conservation methods. तो Soil डिग्रेडेशन के दो फैक्टर हो गए, ह्यूमन फैक्टर्स हो गए जिसमें डिफॉरेस्टेशन आएगा, ओवर ग्रेजिंग आ जाएगा, over use of chemical fertilizers आ जाएगा एंड पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, ये सब आ जाएँगे। और दूसरा है नेचुरल फैक्टर्स, इसमें रेन वॉश आएगा, लैंडस्लाइड आएगा and floods, earthquakes, volcanic eruptions, ये सब आ जाएँगे, ये नेचुरल फैक्टर्स में आ जाएँगे। ये Soil डिग्रेडेशन के फैक्टर्स हैं। Soil कंजर्वेशन के क्या-क्या मेथड्स हैं? डिग्रेडेशन तो पता चल गया कि क्यों क्यों हो रहा है, अब उसको कंजर्व करने के लिए हम क्या करेंगे? तो जिन बातों के कारण डिग्रेडेशन हो रहा था उन्हीं को हटा देंगे तो कंजर्वेशन हो जाएगा। तो कंजर्वेशन के लिए seven methods are suggested to conserve Soil as a resource. We may Follow these seven methods. Number one, mulching. Number two, contour barriers. Number three, rock dam. Number four, terrace farming. Number five, intercropping. Number six, uh, contour plowing. Number seven, shelter belts. We are going to see one by one. So first one is mulching. What is mulching? The bare ground between plants is covered with a layer of organic matter such as straw to retain soil moisture. Soil moisture को रिटेन करने के लिए हम लोग ग्राउंड पर स्ट्रॉ वगैरह बिछाते हैं, लेयर लगा देते हैं प्लांट्स के दो रो के बीच में। तो इसका एक हम लोग एग्जाम्पल भी देखने की कोशिश करते हैं। ये है मल्चिंग। ये एक रो हो गया, ये दूसरा रो हो गया, इसके बीच में हम लोगों ने क्या डाल दिया, स्ट्रॉ डाल दिया। इसी काम को हम लोग क्या बोलते हैं, मल्चिंग। अब जब रेनफॉल होगा तो ये जो चीज है, स्ट्रॉ जो है, वो मॉइस्चर को मेंटेन रखेगा, प्लस इरोजन भी नहीं होने देगा, Soil का डिग्रेडेशन भी नहीं होने देगा। दूसरा है contour barrier. Grass, stone, soil are often used to build barriers. Grass का यूज होता है, स्टोन्स का होता है, Soil का होता है बैरियर्स बनाने के लिए अलोंग the contours, contour के साथ साथ में, है ना। Trenches are made in front of the barriers to collect water. और बैरियर्स के जस्ट बगल में ट्रेंचेस बना दिए जाते हैं ताकि पानी उसमें कलेक्ट होके रह सके। इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। ये कंटूर्स बने और इनके साथ साथ पानी को मेंटेन रखने के लिए ये भी बन गया, तो इससे Water भी मेंटेन रह जाता है और इरोजन भी नहीं होता है, फर्टिलिटी भी बनी रह जाती है। Rock dam, rocks are piled up, rocks को पाइल अप करते हैं, यानी एक के ऊपर एक रख करके दीवार का आकार की तरह से खड़ा करते हैं या लेयर बना देते हैं, ठीक है। To slow down the flow of water, water बहते हुए आ रहा है तेजी से, उसके बहाव को रोकने के लिए। It prevents gullies, छोटे-छोटी नालियां जो निकलती हैं उनको ये रोकता है, एंड Soil इरोजन को रोकता है। ऑफ कोर्स ये बात तो है ही। थोड़ा देखते हैं रॉक डैम्स, ये देखिए ये बनाए गए हैं, यहां भी आप लोग देख रहे हैं, इधर भी देख रहे हैं, ये भी बने हुए हैं। ये सिर्फ इसलिए है कि पानी के तेज बहाव के कारण चैनल्स गुलीज ना निकले इसमें से आसपास से, और पानी इकट्ठा भी रहे और इसका सही यूज भी किया जा सके, इरोजन भी ना हो। Next method is terrace farming. Terraces are made on the steep slopes. काफी तेज जो स्लोप होते हैं, तेज स्लोप, गहराई वाले, एकदम आसान स्लोप नहीं, तेज स्लोप, ठीक है। The steep slopes to get flat surface, और इस स्टीप स्लोप पे फिर हम काट काट के काट काट के फ्लैट सरफेस बना देते हैं स्टेयर्स की तरह, और उस पे हम लोग क्रॉप्स उगाते हैं। Terraces reduce surface run off, surface run off जो Water का होता है उसको टेरासेस के कारण रुक जाता है, पानी का बहाव थोड़ा काफी तेजी से डायरेक्ट नहीं हो पाता, रुक रुक के होता है तो कुछ तो रुक ही जाता है।
इससे Soil इरोजन को रोकने में मदद मिलती है। जैसे ये टेरासेस बने हुए हैं, इससे अगर ये स्टीप स्लोप्स हैं, काफ़ी तेज स्लोप्स हैं ये, तो इनके कारण, आ, हम लोग रोक लेते हैं पानी के, आ, तेज बहाव को। इससे मिट्टी का कटाव रुकता है, Soil इरोजन रुकता है और फिर फसल देखिए काफ़ी अच्छी होती है, है ना। ऐसी भी खेती हो सकती है। Intercropping, next method is intercropping. Intercropping में क्या होता है, डिफरेंट क्रॉप्स आर ग्रोन, अलग-अलग तरह की क्रॉप्स को हम लोग उगाते हैं। इन अल्टरनेट रोज, अलग-अलग रोज में, एक रो में गोभी लगा दिया, दूसरे में टमाटर लगा दिया, तीसरे में कुछ और लगा दिया, चौथे में कुछ और लगा दिया, इंटरक्रॉपिंग हो गई। They are sown at different times, अलग-अलग टाइम पे इनकी कटाई होती है, ये फसलें समाप्त होती हैं, तो तब तक तो ये Soil के अंदर, आ, फर्टिलिटी को बनाए रखती हैं, मॉइस्चर को बनाए रखती हैं और, आ, Soil इरोजन को भी रोकती हैं। एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। ये अलग-अलग रोज में अलग-अलग प्लांट्स लगाए हुए हैं, अलग-अलग, अ, क्रॉप्स लगाई गई हैं और इसी के चलते यहाँ Soil इरोजन रुकता है। अब आते हैं कंटूर प्लाविंग पे। तो कंटूर प्लाविंग में क्या होता है भाई? Ploughing parallel to the contours of a hill slope to form a natural barrier, uh, for water to flow down the slope. Slope से पानी काफी तेजी से नीचे नहीं आए, it protects the soil from rainwash, soil को रेनवाश से ये रोकता है। ये कंटूर प्लाविंग हो गया, ये कंटूर्स बने हुए हैं और इसी पे खेती हो रही है। देखिए, it's very rich, uh, crop area, you can say, very beautiful use of, uh, you can say, uh, the agricultural area in the region, plus it's a very effective method to control soil erosion. Okay, uh, shelter belts, rows of plants and trees, plants के रोज, ट्रीज के रोज बनाए जाते हैं और उनको इस तरह से लगाया जाता है, खास करके ये कोस्टल और ड्राई रीजन्स में ज़्यादा होता है, है ना, to check the wind movement. Wind movement को ये लोग रोकते हैं, तो विंड के चलते भी तो इरोजन होता है, और उसके बाद Soil का जो फर्टाइल कवर है उसको भी ये लोग बचा लेते हैं। इससे हम लोगों को Soil कंजर्वेशन में मदद मिलती है। ये देखिए, ये फील्ड हो गया। अब ये सामने से देखो आप लोग, ये रोज बने हुए हैं, तो उससे काफी तेज जो हवा के चलते मिट्टी का कटाव जो होगा वो रुक जाएगा, ठीक है, और फर्टिलिटी भी बनी रहेगी। अब so this is about, so this is about soil conservation, different methods of soil conservation. ये Soil कंजर्वेशन के डिफरेंट मेथड्स हम लोगों ने सेवन मेथड्स देखा और सीखा। अब हम लोग बात करेंगे Water के बारे में। जल ही जीवन है, जल ही जीवन है। Life emerge first in water. ईश्वर का पहला अवतार मीन अवतार लोग कहते हैं।
Water. Let's see some important points about water. Point number one, water is important, vital, renewable, natural resource. Number two, three-fourths of the earth's surface is covered with water. Number three, the earth is called water planet or blue planet. Point number five, only 1% of fresh water is fit for human use. हम मनुष्यों के यूज के लिए केवल 1% Water ही फिट है। सोचिए हम लोग के लिए कितना जरूरी है, how much important it is for all of us to save water. Uh, all of us must save water. हम सब लोग को पानी बचाने की कोशिश करनी चाहिए। Number 6, cycling of water through the oceans, the air, land and back again. Water cycle आप लोग पढ़े होंगे, उसी के बारे में है ये, है ना। थ्रू the process of, तीन प्रोसेस मेजर है। पहला है इवापोरेशन, सब जगह धरती पे जहां जहां पानी है वो इवापोरेट होता है, यानी वाष्पीकरण होता है उसका। उसके बाद वो ऊपर जाता है तो कंडेंस्ड होता है, कंडेंस होके बाद फिर वापस उसका प्रेसिपिटेशन, फिर वापस रेनफॉल के रूप में धरती पे आता है, फिर, आ, पानी बहते हुए नदी में जाएगा, रिवर्स में जाएगा, पॉन्ड्स में जाएगा, लेक्स में जाएगा, ओशन में जाएगा, फिर इवापोरेशन होगा, फिर कंडेंसेशन होगा, फिर प्रेसिपिटेशन होगा। ये प्रोसेस चलते रहता है, इसी को हम लोग Water साइकिल बोलते हैं। आ भी गया Water साइकिल। तो Water साइकिल किसको बोलते हैं? Cycling of water through the oceans, the air, land and back again. वापस धरती पर, धरती से चले थे, हवा में उड़े, वापस धरती पे गिरे, धड़ाम। ज्यादा उड़ना नहीं चाहिए, नहीं तो गिरता है आदमी, ठीक है। और जो जितनी बार उड़ता है वो उतनी बार गिरता है, है ना। इससे तो यही साबित होता है। तो Water साइकिल के प्रोसेसेस क्या हैं? इवापोरेशन या ट्रांसपिरेशन। इवापोरेशन पानी से होता है, गर्म हुआ, ऊपर उड़ा, इवापोरेट हो गया, ठीक है। और पेड़ पौधे भी जब अपनी ब्रीदिंग करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं, आप लोग जानते हैं, जानते हैं ना, पानी छोड़ते हैं ना वो लोग, तो उसमें तो है ना, Water तो है। तो उसके बाद कंडेंसेशन का प्रोसेस होता है, फिर प्रेसिपिटेशन, फिर run off, surface run off of water, और उसके बाद इन्फिल्ट्रेशन, फिर वही इवापोरेशन। ये चक्कर जो है चलते रहता है, इसी को हम लोग Water साइकिल बोलते हैं। एक बार आप लोग यहां और थोड़ा अच्छे से देख लेंगे, ठीक है। ये इवापोरेशन हो रहा है, इवापोरेशन के बाद ये ऊपर गया, ये ट्रांसपिरेशन पेड़ पौधे, फिर इनका कंडेंसेशन हुआ, क्लाउड फॉर्मेशन हुआ, क्लाउड फॉर्मेशन के बाद प्रेसिपिटेशन, और फिर रेनफॉल हो गया, रन ऑफ हुआ, फिर वापस सब लोग आए यहां, उड़ेंगे गिरेंगे। इसलिए ज्यादा उड़ना नहीं चाहिए, जो जितना ज्यादा उड़ेगा वो उतना जल्दी गिरेगा, है ना। उड़ना खतरनाक है, ठीक है। लेकिन इन लोगों की तो आदत है, ये उड़ते रहते हैं, गिरते रहते हैं, ठीक है भाई, इसलिए तो हम इनका यूज कर रहे हैं, ठीक है, ओके। तो Water साइकिल समझ में आ गया आप लोग को, फाइन।
Water cycle में चार बातें हम लोगों ने देखा, आप लोगों ने भी ध्यान दिया होगा। Evaporation and transpiration, number two में कंडेंसेशन, नंबर थ्री में प्रेसिपिटेशन एंड नंबर फोर में रन ऑफ एंड इन्फिल्ट्रेशन। ये चार प्रोसेस जो सामने हैं, मेरे ख्याल से ये दो तीन, तीन बार हम लोगों ने कर लिया तो ये आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। Water के यूजेस क्या हैं? Water के हम लोग चार तरह से यूज करते हैं। डोमेस्टिक वर्क में यूज करते हैं, एग्रीकल्चर में इरिगेशन पर्पस से यूज करते हैं, और इंडस्ट्रीज में भी हम लोग Water का यूज करते हैं अलग-अलग पर्पस से। और hydro electricity, of course hydro electricity तो हाइड्रो हो गया तो Water तो आ ही गया, तो ये चार इसके, आ, बड़े यूज हैं। और Water के ये चार बड़े यूज हो गए। अब आते हैं Water के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। Factors responsible for shortage in water supply. Water supply में बहुत शॉर्टेज है तो इसका कारण क्या-क्या हो सकता है? इसके दो कारण हैं कि drying up of water sources, water sources सूख रहे हैं, और दूसरा Water का पोल्यूशन हो रहा है। ठीक से समझिएगा, factors responsible for shortage in water supply के दो रीजन हुए। पहला reason, first reason is drying up of water sources, water sources सूख रहे हैं। दूसरा रीजन हुआ Water पोल्यूशन। ठीक, अब ये दो रीजन कहां से आए? ये चार बातों से आए। इंक्रीजिंग पॉपुलेशन के कारण ये दो बात हो रही है। राइजिंग डिमांड्स, पॉपुलेशन बढ़ रहा है तो बढ़ते हुए पॉपुलेशन के डिमांड्स भी तो बढ़ रहे हैं, ये पहले हम लोग पढ़ चुके हैं, तो उसके कारण भी हो रहा है। फास्ट अर्बनाइजेशन, ये दोनों को मिलाओ तो अर्बनाइजेशन, नए नए घर बनेंगे, नई इंडस्ट्रीज बनेगी, नए शहर बनेंगे, उसके चलते भी इनका हो रहा है। और राइजिंग लिविंग स्टैंडर्ड, लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ रहा है, उसके चलते भी ये दो प्रॉब्लम आ रहे हैं। कौन से प्रॉब्लम आ रहे हैं? दो रीजंस खड़े हो रहे हैं, दो कारण बन रहे हैं, है ना। Water सोर्सेज सूख रहे हैं और Water पोल्यूशन हो रहा है, और इसी के कारण ये बात हो रही है। कौन सी बात हो रही है? Shortage in water supply. एक बार ब्रीफ में बोल रहा हूं, शॉर्टेज इन Water सप्लाई के लिए ये दो रीजंस हैं, और ये दो रीजंस कहां से आए? ये चार रीजन से आए। क्लियर हो गया? Okay. Water availability, shortage in fresh water supply, fresh water supply की अवेलेबिलिटी बहुत कम है। कहां पे है भाई? तो अफ्रीका में शॉर्टेज है, वेस्ट एशिया में शॉर्टेज है, साउथ एशिया में शॉर्टेज है, पार्ट्स ऑफ यूएसए में शॉर्टेज है, नॉर्थ वेस्ट मैक्सिको में शॉर्टेज है, पार्ट्स ऑफ साउथ अमेरिका और भी दुनिया के कई पार्ट्स में Water सप्लाई का शॉर्टेज है। और ये किस चीज का इफेक्ट है? ये Water सप्लाई का जो शॉर्टेज है वो कुछ चीजों का इफेक्ट है। किन चीजों का इफेक्ट है? ये है वेरिएशन इन सीजनल और एनुअल प्रेसिपिटेशन, इसका इफेक्ट है। ये किसके चलते आता है? ये वेरिएशन इन सीजनल और एनुअल प्रेसिपिटेशन जो है वो इन दो बातों के कारण आता है। कौन-कौन सी दो बातें हैं? Over exploitation of water, water का जरूरत से ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है, ठीक है, आप लोग भी करते होंगे, घर का Water टैप खोल दिया और ब्रश कर रहे हैं तो बस किए जा रहे हैं, फिर यहाँ घूमे वहाँ घूमे और उधर नल से पानी बह रहा है, ठीक है, बाथरूम में नल खोल दिया, पानी बह रहा है, उधर आप आराम से लगे हुए हैं किसी और काम में। इन सब चीज़ों को रोकना चाहिए। गार्डन में आपका पाइप है, टैप खुला है, गार्डन में पानी ऐसे बह रहा है, उसको आप रोकिए। Contamination of water sources, water sources का कंटामिनेशन भी है तो उनके कारण भी ये हो रहा है। यानी इन जगहों पर जो Water शॉर्टेज है, फ्रेश Water सप्लाई की जो कमी है, वो बेसिकली इस चीज का इफेक्ट है, वेरिएशन इन सीजनल और एनुअल प्रेसिपिटेशन के कारण है। और ये variation in annual, uh, variation in seasonal और एनुअल प्रेसिपिटेशन जो है वो ये दो कारण से है। कौन-कौन से दो कारण हम लोगों ने देखे थे? Over exploitation of water and contamination of water. Water सामने देखिए सोर्सेज, हो गया ये clear, okay. Water resources major contaminants, अभी हम लोगों ने देखा कि Water को कंटामिनेट हो रहा है, इसलिए प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, है ना, फ्रेश Water में। तो पहला है डिस्चार्ज ऑफ सेमी ट्रीटेड और अनट्रीटेड सीवेज। ये इंडस्ट्रियल एरियाज में, अर्बन एरियाज में, शहरी एरिया में ज्यादा है, है ना। लोग पानी छोड़ देते हैं, उसका ट्रीटमेंट होता नहीं है, फिर कहाँ गया कैसे गया, वापस तो आना है, तो उसी रूप में आता है। Number two, agricultural chemicals. Agriculture में भी अब केमिकल्स, फर्टिलाइजर्स, इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स का यूज हो रहा है, तो उसके चलते भी, अ, ये, अ, Water जो है वो कंटामिनेटेड हो रहा है। और तीसरा है इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स। अलग-अलग इंडस्ट्री के जो एफ्लुएंट्स हैं जो छोड़े जाते हैं नालों से, नलियों से, और वापस वो नदियों तक, रिवर्स तक जाता है, फिर ओशंस तक भी जाता है, और अलग-अलग Water, अ, बॉडीज में वो जाता है, तो Water को कंटामिनेट करता है। तो ये तीन हो गए। Water रिसोर्सेज कंटामिनेंट्स में दे पोल्यूट Water, Water, अ, के जो ये कंटामिनेंट्स हैं वो कैसे Water रिसोर्सेज को कंटामिनेट करते हैं, उनको पोल्यूट करते हैं, तो वो दो तीन तरीकों से, तीन तरीकों से कर रहे हैं। Number one, uh, nitrates, number two metals and number three pesticides. तीन चीजें ये उनको, आ, क्या कर रही हैं, कंटामिनेट कर रही हैं Water को। तीन बातें, तीन बातें फिर से एक बार याद रखिएगा, नाइट्रेट्स, मेटल्स एंड पेस्टिसाइड्स। हो गया।
Conservation of water resources, water resources को हम लोग कंजर्व कैसे कर सकते हैं? तो measures to conserve water pollution, water pollution को कंजर्व करने के ये पांच उपाय आपके सामने हैं, बहुत आसान है, सब लोग आप लोग जानते हैं, मैं तो केवल आपको याद दिला रहा हूं। Treatment of effluents before release, किसी भी इंडस्ट्री से कहीं से भी Water अगर रिलीज किया जा रहा है और वो Water कंटामिनेटेड है तो पहले उसके एफ्लुएंट्स को, है ना, ट्रीट कर लेना चाहिए, उनका ट्रीटमेंट कर लेना चाहिए, उनको हार्मफुल होने से रोक लेना चाहिए, उनका ऐसा ट्रीटमेंट होता है। Number two, enriching the forest vegetation cover, ज्यादा से ज्यादा पेड़ पौधे लगाए जाएं, एफॉरेस्टेशन, वन महोत्सव आप सब लोग जानते हैं। Water हार्वेस्टिंग, Water हार्वेस्टिंग मतलब क्या हुआ, रूफटॉप पे या कहीं भी जो पानी इकट्ठा होता है उसको फिर हम लोग एक जगह ला करके और फिर से ऐसा व्यवस्था करते हैं कि वो धरती के अंदर चला जाए, यानी फिर से वो जहां भी जाए Water बॉडीज में चला जाए और फिर इवापोरेशन होगा तो फिर या उसका यूज भी कर सकते हैं। रूफटॉप पे जो Water आता है रेनफॉल का, उसको एक जगह हार्वेस्टिंग करके यानी रोक करके एक जगह इकट्ठा करके उसको इरिगेशन में या बाकी चीज़ों में हम लोग यूज कर सकते हैं। तीसरा, चौथा हो गया यूज ऑफ स्प्रिंकलर्स। जब हम लोग, अ, इरिगेशन करते हैं तो स्प्रिंकलर्स का यूज करें तो इससे हम लोग Water सेव कर सकते हैं। एंड नंबर फाइव, ड्रिप और trickle irrigation, uh, in dry regions with high evaporation rate, ये बात भी है। रेन Water हार्वेस्टिंग किसको बोलते हैं, ये बीच में आया था, आप लोगों ने देखा था, हम लोगों ने जिक्र भी किया कि कैसे करते हैं। The process of collecting rain water, rain water को हम लोग को कलेक्ट करना होता है कैसे, फ्रॉम रूफटॉप्स, छत के ऊपर का, and directing it to a suitable location. और छत की स्लोप ऐसी होती है या उससे ऐसा, आ, हम लोग ड्रेनेज गिराते हैं कि वो जाके पाइप से एक जगह पे कहीं, आ, टैंक बना देते हैं, वहां पे इकट्ठा हो जाए, ठीक है। और जब ये इकट्ठा हो जाता है सूटेबल लोकेशन पे तो वहां पे इसको स्टोर करते हैं और हम लोग फ्यूचर में इसका यूज करते हैं। रेन हार्वेस्टिंग आजकल अर्बन एरियाज में बहुत पॉपुलर है, धीरे-धीरे ये रूरल एरियाज में भी बहुत पॉपुलर होता जा रहा है, ठीक है। आप लोग भी अपने गार्डन में अपने रूफटॉप Water को हार्वेस्ट करके रोक करके इरिगेशन में यूज कर सकते हैं, यानी अपने, आ, आ, फ्लावर्स को, वेजिटेबल्स को, किचन गार्डन अगर आप रखे होंगे तो वहां यूज कर सकते हैं। Natural vegetation and wildlife. अब नेचुरल Vegetation और Wildlife की बात कर लें अगर, तो natural vegetation is found in the narrow zone of contact between कौन कौन से एरिया में भाई, तीन। Number one lithosphere, number two hydrosphere and number three एटमॉस्फेयर। लिथोस्फीयर धरती हो गई, हाइड्रोस्फीयर पानी वाली वाटर बॉडीज हो गए, और एटमॉस्फेयर आसमान हो गया। तो ये है। This narrow zone is called the biosphere. इसकी, इसी नैरो जोन को हम लोग बायोस्फीयर बोलते हैं। किसको बायोस्फीयर बोलते हैं? The natural vegetation is found in the narrow zone of the contact between, इनके बीच का, किनके बीच का? इन तीनों के बीच का, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर के बीच का। Natural vegetation and wildlife, living things are inter related. जितनी लिविंग थिंग्स होती हैं, प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, हम लोग एनिमल्स में आते हैं, तो प्लांट्स और एनिमल्स इनका आपस का इंटर रिलेशन है, है ना। Living things are inter related and interdependent, एक दूसरे के ऊपर हम लोग डिपेंडेंट भी हैं। आप लोग, अ, फोटोसिंथेसिस बायोलॉजी में जरूर पढ़े होंगे, है ना। हम लोग जब, अ, ब्रीदिंग करते हैं, सांस लेते हैं, तो ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। पेड़ पौधे क्या करते हैं भाई? पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं जो हमने छोड़ा है और ऑक्सीजन देते हैं जो हमें लेना है। तो ये इंटरडिपेंडेंट हो गए हम लोग, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना है। अपने अपने सर्वाइवल के लिए जरूरी है, हमारे लिए जरूरी है कि हम ऑक्सीजन ले, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ें। पेड़ पौधों के लिए जरूरी है कि वो क्या चीज ले, कार्बन डाइऑक्साइड ले और ऑक्सीजन छोड़े। So we all are interdependent. This life supporting system is called ecosystem. इसी को हम लोग इकोसिस्टम बोलते हैं। Distribution of natural vegetation. Natural vegetation किस चीज पे डिपेंड करता है? Depends mainly on two things. Number one temperature and number two is moisture. कहने का मतलब हुआ कि नेचुरल Vegetation का डिस्ट्रीब्यूशन दो बातों पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे और मॉइस्चर पे। उस एरिया का टेम्परेचर कैसा है, उस एरिया में मॉइस्चर कैसा है, जैसा होगा वैसा ही वहां पर नेचुरल Vegetation भी होगा। Major natural vegetation types in the world, दुनिया में Vegetation टाइप्स कौन-कौन से हैं, तो इनको हम लोग चार ग्रुप में रखते हैं। Number one is forest, number two grassland, number three scrubs and number four is tundra. आगे देखते हैं major vegetation types in the world में सबसे पहला नाम क्या आया था? सबसे पहले नाम आया था फॉरेस्ट का। So let us see about the forest. Huge trees may flourish in areas of high rainfall. बड़े लंबे लंबे पेड़ बड़े घनघोर बारिश वाले एरिया में हो सकते हैं। Forest are associated with the areas having ample water supply. जिस एरिया में बहुत वाटर सप्लाई होगा उसी एरिया में फॉरेस्ट ज्यादा होंगे। The size and density of trees, trees के दो चीजें, साइज और डेंसिटी, कितने घना जंगल है, ठीक है, और कितने लंबे पेड़ हैं, दोनों बातें।
Reduces with decrease in the amount of moisture. जितना ज्यादा मॉइस्चर होगा इलाके में, एरिया में, उतना ही डेंस ट्रीज होंगे, फॉरेस्ट होगा, और उतने ही हाइट वाले ट्रीज होंगे। और जितना कम होगा उतना हाइट भी कम होगा और डेंसिटी भी कम होगी ट्रीज की। Major vegetation types in the world में अगला है grasslands. Short stunted trees and grasses grow in the regions of moderate rainfall. ठीक है, हेवी रेनफॉल एरिया में फॉरेस्ट हो गया, ठीक है, और ये मॉडरेट रेनफॉल वाला जो एरिया है इसमें हो गया ग्रासलैंड। इस बात का भी ध्यान रखना होगा हम लोग को। हेवी रेनफॉल एरिया मतलब फॉरेस्ट, मॉडरेट रेनफॉल एरिया मतलब ग्रासलैंड, ठीक है। और बहुत से ग्रासलैंड के नाम तो आप लोग जानते होंगे, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत पूछा भी जाता है, है ना। स्टेपीज जानते होंगे, डाउन्स जानते होंगे, पंपास जानते होंगे, है ना, प्रेयरीज जानते होंगे। ये सब क्या है? ये सब ग्रासलैंड्स हैं। आप लोग, अ, ग्रासलैंड्स के ऊपर हम लोग बहुत जल्दी एक, अ, वीडियो ला रहे हैं, उस पर आप लोग इसको जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। एक और बात मैं आपको बता दूँ, डेली हम लोग एक पोल क्वेश्चन अपने यूट्यूब चैनल पर डालते हैं, उसके चार ऑप्शन होते हैं। आप अगर NTSE और बाकी, अ, जनरल स्टडीज़ के एग्जामिनेशंस की तैयारी में लगे होंगे, civil services, state public service commission के फाउंडेशन में लगे होंगे, तो आप उन पोल क्वेश्चंस में जरूर पार्टिसिपेट कीजिए और दूसरों को भी मोटिवेट कीजिए। This forms the grasslands of the world, मैंने आपको बताया, तो ध्यान रखना है इसका। तीसरा है स्क्रब्स। ये क्या है? Scrubs and thorny shrubs grow in dry regions of low rainfall. High rainfall area में क्या हम लोगों ने देखा? फॉरेस्ट, फॉरेस्ट देखा। मॉडरेट रेनफॉल में क्या देखा हम लोगों ने? ग्रासलैंड। अब ये तीसरा है लो रेनफॉल एरिया में स्क्रब्स, याद रखना। In these regions plants do have deep roots, they have leaves with thorny and waxy surface, they reduce loss of moisture through transpiration. Transpiration, evaporation हुआ, ठीक है, उसी के बगल में ट्रांसपिरेशन भी है जो ट्रीज के चलते होता है। आप लोगों ने वाटर साइकिल में देखा होगा, थोड़ा वीडियो में पीछे चले जाना, एक बार फिर से देख लेना आप लोग। Major vegetation types in the world में अगला है टुंड्रा, ठीक है। हम लोग बहुत ज्यादा बारिश से बहुत कम बारिश वाले एरिया में, वेरी हेवी रेनफॉल से वेरी लो रेनफॉल और नो रेनफॉल एरिया में आ रहे हैं। Tundra vegetation of the, uh, cold polar regions, polar regions जहाँ बर्फ ही बर्फ, स्नो ही स्नो, मतलब रेनफॉल नहीं है ना। Regions comprises of mosses and lichens. Mosses और लीचन्स कहाँ पाए जाते हैं? ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माना जाता है। पोलर रीजन, टुंड्रा रीजन, इसका आंसर होता है। पोलर रीजन भी लिख सकता है ऑप्शन में कभी, और टुंड्रा रीजन भी लिख सकता है।
फॉरेस्ट्स, थोड़ा हम लोग अब फॉरेस्ट के बारे में जान लेते हैं। Broad classification depending, uh, when they shed leaves. ये क्लासिफिकेशन जो हम लोग फॉरेस्ट का करने जा रहे हैं ये किस बेस पे है? वो लोग अपनी पत्तियाँ कब गिराते हैं, when do they shed their leaves and how many times in a year they shed their leaves. तो पहला है एवरग्रीन फॉरेस्ट, इसमें आता है they do not shed their leaves simultaneously in any season of the year. साल में कभी भी इनके पत्ते गिरते नहीं हैं। They never shed their leaves, okay, uh, they never shed their leaves, uh, in any month of a year. Okay, so they are called green forest या evergreen forest. It's better to say evergreen forest. Number two, deciduous forest. It is just opposite to that. Uh, they shed their leaves in a particular season to conserve the loss of moisture through the process of transpiration. ये लोग पत्ते गिराते हैं, फिर नए पत्ते इसमें आते हैं। साल में कम से कम एक बार ऐसा जरूर होता है, at least once in a year, okay, in any season. Then about forest, broad classification इनका क्या है, depending when they shed their leaves. दो तरह का हम लोगों ने बात किया था, ठीक है। Uh, both evergreen and deciduous forest are further classified. Deciduous और एवरग्रीन दोनों को हम आगे और भी क्लासिफाई कर लेते हैं based on their location in different latitude. World के अलग-अलग, ग्लोब के अलग-अलग लैटिट्यूड पर इनका क्या लोकेशन है उसके हिसाब से ये किया गया है क्लासिफिकेशन। पहला होता है ट्रॉपिकल और दूसरा होता है टेम्परेट, ठीक है। Tropical and temperate, tropical forest, temperate forest. Forest cover vanishing fast, काफी तेजी से फॉरेस्ट कवर हट रहा है, यानी डिफॉरेस्टेशन ज्यादा हो रहा है। Increasing population and increasing demands of increasing population, यही इसका कारण है। So conservation of forest is very very important to all of us. For conservation of forest, natural vegetation, wildlife कैसे कर सकते हैं हम लोग? Reasons for the loss of natural habitat for plants and animals. Plants और एनिमल्स के नेचुरल हैबिटेट का लॉस काफी तेजी के साथ हो रहा है और इस तेजी के साथ होने वाले लॉस के दो रीजन है। Number one climatic changes and number two human interferences. मनुष्य बहुत ज्यादा इंटरफेयर करते जा रहा है, ठीक है, किसमें? नेचुरल Vegetation और Wildlife में, इसलिए हो रहा है। एक्चुअली इसके पीछे भी पॉपुलेशन का बढ़ना और उसकी बढ़ता हुआ डिमांड है, है ना। Extinction of natural and wildlife resources. Natural और Wildlife रिसोर्सेज की कुछ चीजों का एक्सटिंक्शन हो रहा है। इसके रिस्पॉन्सिबल फैक्टर दो हैं, नेचुरल फैक्टर जिसमें फॉरेस्ट फायर्स हैं, सुनामी है, लैंडस्लाइड है और भी कई चीजें हैं, और दूसरा फैक्टर है ह्यूमन फैक्टर्स जिसमें डिफॉरेस्टेशन है, Soil इरोजन है, कंस्ट्रक्शनल एक्टिविटीज हैं, यानी अर्बनाइजेशन है, इंडस्ट्रियलाइजेशन है, ठीक है, ये सब आते हैं।
Poaching. It is a threat to natural and wildlife vegetation. The illegal trapping, shooting or taking of game, fish or plants from private property or from a place where such practices are specially reserved or forbidden is called poaching. Two points we have to remember about poaching. Number one, it is a major existential threat to a number of wild organisms in the entire world today. And number two, a very big factor responsible for the loss of biodiversity. ये दो बातें पोचिंग के बारे में जरूर हम लोग को ध्यान में रखने चाहिए। The best possible way to stop poaching is awareness drives. We have to make people aware of poaching and its harmful effects. Then only we can check it, we can control it. We can't stop it 100%. But yes, to the maximum possible extent, we can check it, we can stop it. No, we can't stop it, we can check it. Now we have to know the conservation measures of natural vegetation and wildlife. And measure number one is making and developing national parks, wildlife sanctuaries and biosphere reserves. Point number two is, or measure number two is awareness programs like Van Mahotsav and other things. Okay, different, uh, activities at school level, college level and other levels in community also. Number three, law by the governments, government at district level, at state level, at national level. Okay, even an international organization is also required to make such laws to stop, uh, uh, the misuse of natural vegetation and wildlife. Okay, measure number four, international organizations, conventions such as CITES, the Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora. Biosphere Reserve के बारे में देखते हैं। Biosphere Reserve is a series of protected areas linked through a global network intended to demonstrate the relationship between conservation and development.
And national park. National park किसको बोलते हैं? A natural area designated to protect the ecological integrity of one or more ecosystems for the present and the future generations. ये दो छोटे डेफिनेशंस हैं, इनको आप लोगों को याद रखना पड़ेगा क्योंकि ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। That is why we have mentioned these two here. My dear students, I hope all of you have understood this chapter very well. We request you to wear mask and keep distance. Why? Because health is everything. We need to be fit and fine. If we are fit and fine, then only we can keep our studies on track. Then only we can perform better and better in academic and competitive examinations. So my dear students, please do take care of your health and studies. It's important to wear mask and keep distance. Remember, we have to do better and better. I do have faith in all of you. Good night. God bless you all.